गुड मॉर्निंग क्लास आज हम आपका हिंदी व्याकरण में पार्ट नौ पढ़ेंगे। उससे पहले मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाती हूँ, है ना? तब हम इस पार्ट के बारे में बात करेंगे। ताज महल को शाहजहाँ जहाँ ने मुमताज मुमताज की याद, है ना, मुमताज की याद में बनवाया था बनवाया था, ठीक है। फिर दूसरा है आपका इसमें, यदि मैं लिखूँ, आयुष सेब खा रहा है, आयुष सेब खा रहा है, या फूल में फूल में सुगंध, फूल में सुगंध व शहद में मिठास है मिठास है, ठीक है। ये जो है इसमें आपका, तो इसमें जो ये क्या है आपका, ताजमहल, शाहजहाँ, मुमताज, आयुष, सेब, फूल, सुगंध, शहद, मिठास, है ना, ये सब क्या है, है ना, जितने भी ये नाम हैं, ये नाम क्या है आपके, है ना, इनमें से ये जो है आपका ताजमहल है, है ना, मुमताज है, ये स्थानों के नाम है आपके, शाहजहाँ व्यक्तियों के नाम है आपका, मुमताज है ना, आयुष ये क्या है, व्यक्तियों के नाम है आपके, से आपका जो सेब है, सेब किसका है, वस्तुओं के नाम में आ गया, है ना। फिर आपका जैसे फूल हो गया, है ना, फूल भी किस में आ गया, वस्तुओं के नाम में हो गया, शहर फूल उसमें हो गया आपका वस्तुओं में, फिर सुगंध और मिठास हो गया आपका, ये आपके गुणों और भावों के नाम में हो गए, है ना। तो ये इन्हीं नामों को हम क्या कहते हैं, व्याकरण की जो भाषा है इसमें हम क्या कहते हैं इनको, संज्ञा। आपका पाठ क्या है आज, संज्ञा, ठीक है। आज हम संज्ञा पढ़ेंगे। तो संज्ञा की जो डेफिनेशन होती है, तो क्या बनी डेफिनेशन इससे, किसी व्यक्ति, किसी व्यक्ति, वस्तु, आपके प्राणी, फिर आपका स्थान, है ना, या भाव, भाव के नाम को, नाम को संज्ञा कहते हैं। आगे समझ में, संज्ञा कहते हैं, है ना। ये आपकी संज्ञा की डेफिनेशन होगी। आपकी फिर संज्ञा के भेद, संज्ञा के तीन भेद होते हैं, तीन भेद। पहला है इसमें आपका व्यक्तिवाचक, है ना, व्यक्तिवाचक में। व्यक्तिवाचक में क्या बोला मैंने? जिस संज्ञा शब्द से, है ना, जिस संज्ञा शब्द से, जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष किसी विशेष किसी विशेष व्यक्ति, किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का वस्तु का बोध हो बोध हो, है ना? तो उसे हम क्या कहते हैं आपका? आ, वो व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं, वाचक, सॉरी, वाचक संज्ञा कहते हैं, है ना? उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। व्यक्तियों में जैसे क्या आपका क्या क्या था इसमें, है ना? आपका ताजमहल हो गया, शाहजहाँ हो गया, मुमताज हो गया, आयुष हो गया, ये सब क्या है आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। जिस संज्ञा शब्द से किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध हो उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। आगे समझ में, व्यक्तिवाचक के बाद आपका दूसरा होता है इसमें जातिवाचक संज्ञा, है ना? जातिवाचक संज्ञा में जिस संज्ञा शब्द से, है ना, एक संज्ञा शब्द की बात कर रहे हैं, जिस संज्ञा शब्द से एक प्रकार की, एक प्रकार की समस्त वस्तुओं, आपकी समस्त, सॉरी, समस्त वस्तुओं वस्तुओं और प्राणियों। प्राणियों का बोध होता है, बोध होता है, उसे जातिवाचक वाचक संज्ञा कहते हैं। ठीक है, तो ये आपकी जातिवाचक में आ गए। फिर आपका थर्ड है इसमें भाववाचक संज्ञा। भाववाचक में जिस संज्ञा शब्द से, है ना, तो इसमें क्या आएगा आपका, जिस संज्ञा शब्द से, है ना, किसी पदार्थ, किसी पदार्थ, है ना, किसी पदार्थ या प्राणी के गुण, दोष, दशा, भाव आदि का आदि का बोध होता हो होता हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। भाववाचक संज्ञा कहते हैं, ठीक है। तो इसमें भाववाचक में क्या आएगा आपका? किसी भी संज्ञा शब्द या प्राणी के गुण, उसके गुण, उसके दोष, उसका दा, दशा किस दशा का है, भाव आदि जो का बोध कराने वाले जो शब्द होते हैं उसको भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे बुढ़ापा, मिठास, मित्रता, ईमानदारी, शत्रुता, बचपन, मधुरता, इस तरह के जो शब्द होते हैं उसके भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं आपके, है ना। भाववाचक संज्ञा की जो विशेषताएं होती हैं कि जातिवाचक तथा व्यक्तिवाचक संज्ञाओं को हम क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं, है ना, आंखों से देख सकते हैं, परंतु भाववाचक संज्ञाओं को नहीं, मतलब उनको स्पष्ट नहीं कर सकते, केवल अनुभव कर सकते हैं, है ना। विभिन्न प्रकार के शब्दों में से भाववाचक संज्ञाएं बनाई जा सकती हैं आपकी, और भाववाचक संज्ञाओं को केवल हम अनुभव कर सकते हैं, है ना, इनको छू नहीं सकते हैं हम लोग, ठीक है। फिर अंग्रेजी में आपके संज्ञा के दो भेद और दिए गए हैं, द्रव्यवाचक और समूहवाचक, उनको नहीं लिख रही हूँ मैं। द्रव्यवाचक में क्या होता है, जिस संज्ञा शब्द से नाप तोल वाली वस्तुओं का बोध होता है, जिनको हम नापते हैं, जिनको तोलते हैं, उन वस्तुओं का बोध होता है, उसे द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे आपका चांदी, पानी, तेल, दूध, सोना, गेहूं, इस तरह के जो शब्द होते हैं वो द्रव्यवाचक के अंतर्गत आते हैं आपका। समूहवाचक संज्ञा में जिस संज्ञा शब्द से समूह, गिरोह, झुंड, दल आदि का बोध होता है उसको हम समूहवाचक लेते हैं। जैसे कि आपकी कक्ष हो गया, सेना हो गई, सभा हो गया, परिवार हो गए, आपकी कक्षा हो गई, है ना, जैसे कि आपका पार्टी हो गई, पुलिस हो गई, भीड़ हो गई, ये सब किसके अंतर्गत आते हैं आपके समूहवाचक के अंतर्गत आते हैं, संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। फिर इसमें है आपका भाववाचक संरचना, संज्ञाओं की रचना करना, ठीक है। भाववाचक संज्ञाओं की रचना, ठीक है। तो इसमें दो तरह से होते हैं, कुछ तो मूल रूप से ही होते हैं जो भाववाचक जिनका मूल रूप में ही होते हैं, जैसे दया, क्षमा, प्रेम, दुख, क्रोध, है ना, ये मूल रूप में ही होते हैं। कुछ भाववाचक संज्ञाएं अन्य शब्दों के द्वारा बनाई जाती हैं जिनका वर्णन मैं यहाँ पे कर रही हूँ, है ना। पहला आता है इसमें आपका जातिवाचक संज्ञा से, है ना, जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक बनाना।
है ना। तो आपका इसमें जैसे कि पहला है मनुष्य, मनुष्य, है ना, मनुष्य है, है ना, ये जातिवाचक संज्ञा है, आपको उसको देख सकते हैं हम लोग, है ना। तो इससे हम भाववाचक बनाएंगे, है ना। तो मनुष्य क्या क्या बनेगा? मनुष्यता, इस तरह से, है ना। फिर इसमें दूसरा लेते हैं जैसे मित्र, मित्र आपका जातिवाचक है, इसका जो बनेगा भाववाचक क्या बनेगा? मित्रता, है ना। इस तरह से आपका जैसे बूढ़ा ले लिया हमने, है ना, बूढ़ा है, बूढ़ा जातिवाचक संज्ञा है आपका, इसका भाववाचक बनाएंगे तो क्या बनेगा? बुढ़ापा, है ना। इस तरह से आपको इसको बनाना है, है ना। आ, जैसे कि आपका लेते हैं शिक्षक, है ना, शिक्षक को हम कैसे पहचानेंगे? आपके उसकी शिक्षा के द्वारा से, है ना, शिक्षा। इस तरह से <clears throat> इस तरह से आप जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाएंगे इसको। फिर आपका आता है इसमें दूसरा सर्वनाम से, सर्वनाम से भाववाचक बनाना, मैं पूरा नहीं लिख रही हूँ, ठीक है। तो आपका जैसे कि सर्वनाम हो गया आपका आप, है ना, आप से क्या बनेगा? आपा, है ना। दूसरा है इसमें आपका अपना, अपनापन, है ना। फिर इसमें जैसे मम, मम से क्या बनेगा? ममता, या फिर आपका आ, मम तत्व भी बन सकता है, है ना। फिर इसमें है फोर है आपका पराया, है ना। तो पराया वो कैसे थे? परायापन से, परायापन, है ना, ये सर्वनाम वाला हो गया। थर्ड आपका विशेषण से, विशेषण से भाववाचक संज्ञा बनाना, ये भी मैं पूरा नहीं लिख रही यहाँ पर। फिर आपका जैसे विशेषण क्या है आपका? बुरा, है ना। विशेषण क्या होता है? जिससे कि हम क्या पता चलता है हमें, क्या पता चलता है? संज्ञा सर्वनाम की विशेषता पता चलती है। तो बुरा, है ना, बुरा से हम क्या बनाएंगे? भाववाचक, उसकी बुराई, है ना। फिर आपका भला भी ले सकते हैं, भला से भलाई, है ना। फिर आपका अच्छा, अच्छा से अच्छाई, अच्छाई, है ना। फिर आपका हरा से हरियाली, ये हो गया, है ना। फिर आपका क्रिया से, फोर है आपका क्रिया से भाववाचक संज्ञा बनाना। तो इसमें क्रिया क्या होता है, किसी काम का करना होना पता चलता है आपका। तो पढ़ना, पढ़ना से क्या बनेगा आपका, पढ़ाई, है ना। फिर आपका जैसे गहरा हो गया, गहरा, है ना, तो उसकी कैसे पता चलेगा, गहराई से, गहराई, ये आपकी भाववाचक संज्ञा हो गई, है ना। जैसे कि आपका थकना, थकना का कैसे पता चलेगा, भाववाचक संज्ञा बनाएंगे तो क्या बनेगा, थकावट, है ना, थकावट से। घबराना, घबराना का किसे पहचानेंगे, उसकी घबराहट से, घबराहट, है ना। इस तरह से हम इसको भाववाचक संज्ञाओं में बदलेंगे, है ना। क्रियाओं को, विशेषण को, आपका संज्ञा, सर्वनामों को इस तरह से भाववाचक संज्ञाओं में हम इसको बदलेंगे। अब इसमें आपकी एक्सरसाइज है, है ना, इसमें एक्सरसाइज फोर वाली दी है मैंने, बाकी थर्ड वाली आप स्वयं करोगे, इनको बनानी भाववाचक संज्ञा। फिर खाली स्थानों में जातिवाचक संज्ञा लिखनी है आपको, जातिवाचक संज्ञाएं लिखनी है। डैश सारा दूध पी गई, तो कौन, बिल्ली, है ना। आयुष सामान खरीदने जाएगा बाजार, है ना, ये किसमें आएंगे आपकी जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। फिर इसी में यहाँ आपका ये लिया है, यहाँ पे दोनों डैश खोल दो, है ना, दोनों नल लिख सकते हो, दरवाजे लिख सकते हो, खिड़कियाँ लिख सकते हो, है ना, ये सब इसमें आती है आपकी जातिवाचक संज्ञा में आती हैं। दोनों डैश शोर मचा रहे हैं बच्चे, दीपक का डैश दरियागंज में है घर, ठीक है। फिर निम्न नीचे दिए गए शब्दों से बने उचित भाववाचक संज्ञा कोष्टक से चुनकर आपको लिखने हैं। सफ़ेद का सफ़ेदी, सज्जन का सज्जनता, स्वामी का स्वामित्व और थकना का थकावट, ठीक है। फिर निम्नलिखित शब्दों को पहचान कर व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक संज्ञाओं को अलग अलग करके सही स्थान पे आपको यहाँ पर लिखना है कि वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है, वो जातिवाचक है या भाववाचक है। इनमें से आपको छाट कर इसमें फिल करने हैं आपके, ठीक है। फिर नीचे दिए गए सही विकल्पों पर सही का चिन्ह लगाना है आपको, कौन सा सही है, इनमें से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा नहीं है, कौन सा नहीं है व्यक्तिवाचक संज्ञा बताओ। नेहा व्यक्तिवाचक है, ताजमहल व्यक्तिवाचक है, कुतुब मीनार आपका व्यक्तिवाचक है, दुकान क्या है आपका जातिवाचक है, तो ये नहीं है। मित्र शब्द से बनी भाववाचक संज्ञा, आपको भाववाचक संज्ञा बनानी है। मित्र का मित्र से नहीं, मित्र मित्र मित्रता, है ना, मित्रता से पहचानेंगे, ये आपकी भाववाचक संज्ञा है। इसमें भाववाचक संज्ञा किससे नहीं बनाई जा सकती है बताओ। अभी मैंने बताया था विशेषण से बनती है, क्रिया से मैंने बनाई थी, सर्वनाम से बनाई थी, तो कौन बचा, समुच्चय बोधक से, इससे नहीं बनती है, है ना। माता शब्द से बनी भाववाचक संज्ञा है, है ना, तो माता से क्या बनेगा, माता जी, माँ नहीं, मातृत्व बनेगा, क्या बनेगा, मातृत्व बनता है। मानव शब्द से बनी भाववाचक संज्ञा है, क्या बनेगी, मनुष्य बनेगा नहीं, मानव बनेगा नहीं, मानवता बनेगा, है ना, मानवत्व नहीं बनेगा, मानवता बनेगी, है ना। ये आपका भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत ये आपकी एक्सरसाइज थी इसमें, है ना। आपको इसमें से फोर वाली और आपकी फाइव वाली आपको कॉपी में करनी है है ना? और ये सिक्स और आपकी टू वाली आप नोटबुक में करो, अपनी बुक में ही करोगे, है ना? धन्यवाद।